नमस्कार दोस्तो महाकॉसल के यूट्यूब चैनल महाकॉसल एकेडमी में आपका स्वागत है आज जो हम कुश्चन करेंगे दोस्तो वह संदी से संबंदित कुश्चन रहेंगे जो एक्जाम में पूछे जाते हैं यहाँ पर हम देखेंगे कि कौन सी संदी होगी किस प्रकार करने का तरीका क्या होगा पहला कुश्चन के साथ हम जाते हैं कि देवेंदर में कौन सी संदी है मैं आपको तरीका बता रहा हूँ दोस्तो बिल्कुल नियम की हम बात नहीं करेंगे अब हम देखेंगे कि जहां पर हम रुकते हैं वहीं पर क्या होती है संधी होती है अब आपको सब्द तोड़ते आना चाहिए और रुकना आना चाहिए तो यहां पर हम बात करें तो हम बोलेंगे देव देव अब जहां पर रुकते हैं वहां पर हमको मात्राइं देखनी है यदि मात्राइं में एक मात्रा और ओ की मात्रा और अर अजाए ध्यान से सुनिएगा जहां पर एकी मात्रा मेंस क्या होगा ए जहां पर ओ की मात्रा मेंस क्या होगा ओ की मात्रा और जहां पर अर अजाए अर वहां पर हमारी होगी गोड़ स्वर संधी फिर से मेरी बास सुनिएगा मात्राओं को देख ये एक ही मात्रा दिखी बिलकुल आप पहचान जाएए कि यह कौन सी संदी होगी गोण स्वर संदी इस प्रकार से हमारा जो जवाब होगा वह क्या होगा गोण स्वर संदी और इसका आपको पता होना चाहिए संदी विक्षेत होगा देव धन होगा इंद्र और यहाँ पर हो पर आई की मातरा मिल जाए वहाँ पर व्रद्दी संदी होगी। आयादी संदी की पैचान है यहाँ पर आई आई और आव मिल जाए वहाँ आयादी संदी होगी। और जहां हम रुपते हैं वहाँ पर बड़ा A की मात्रा के रूप में दिखेंगे दूस्तों यहाँ पर बड़ा A, बड़ी E, बड़ा O, दिख जाए वहाँ पर होगी दीर्ग स्वर संधी क्या होगी दीर्ग स्वर संधी इस प्रकार से हमारा जो जवाब होगा वह Option No.B होगा क्या होगा Option No.B फिर से बता दूँ जहां पर मात्राएं आपको देखना मात्राएं आपको देखते आने लगा मतलब आपके संधी बिलकुल आसान हो जाएगा Next Question देखते हैं निस सार, अब यहाँ पर देखें हाँ और एक बात और बता दूँ कि संदी विच्छेद में हमेशा दोनों सब्द सार्थक होना चाहिए अब देखें नहीं स्यार क्या आपको स्यार सार्थक सब्द है नहीं है मतलब ये संदी बिलकुल नहीं होगी निस्त धन सार हो सकता है निस्त सार ये भी नहीं हो सकता है अब आप देखें कि जहाँ पर रुकते हैं वहीं सब्द आधा हो जाए वहाँ तो होगी यार संदी पर यहाँ पर देखें सब्द पूरा हमको मिल रहा है सार पूरा सब्द मिल रहा है सार यहाँ पर इस प्रकार से देखें तो इसका जो आंसर होगा वह होगा option number B सार्थक भी दिख रहा है निह धन सार सार्थक सब्दों को देखना संदी विच्छेत करते समय हैं कि दोनों जो स लब्ध हैं, वह क्या होना चाहिए, सार्थक, इस प्रकार से जो हमारा आंसर होगा, वह option number C होगा नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं, गिरीस, गिरीस, नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं, गिरीस अब यहां आपको पहचान होगा कि गिरीस का संधी विच्छेत क्या है अब आब जब गिरी लिखते हैं तो बड़ी की मातरा लिखते हैं कि छोटी की मातरा तो गिरी में हमेशा ध्यान रखेगा छोटू की मातरा आएगी गिरी गिरी तो बड़ी की मातरा वाला होगा गिर कोई complete सब्द है नहीं गिर धन ओस सार्थक नहीं है गिरी धन ओस यहां भी सार्थक नहीं है तो इस प्रकार से हमारा जो सब्ध होगा गिरी souvent इस और इसमें यदि आप से बोले दोस्तो संधी कौन सी है तो जैसा कि मैं आपको बताया जहां रुक है गिरी और बढ़ा पर बढ़ा आ जाए बढ़ा आ बढ़ी इ बढ़ा उ वहां पर समझ जाएगा दीर्ग होगी बढ़ा मतलब क्या होता है दीर्ग और बढ़ी की मात्रा आपको हम रिप्रेजंट करते हैं इ की मात्रा यहां पर दिख रहा है इकी मात्रा इस प्रकार से हमारा जो जवाब होगा या कौन सी संधी होगी दोस्तों दीर्ग स्वरसंधी नेक्स्ट कुष्चन देखते हैं अन धन नी धन आय के मेल से कौन सा सब्द बनेगा इंपोटेंट है अ धन नी धन आय के संयोग से कौन सा सब्द बनेगा तो यह जो बनेगा वह होगा option number B अन्याए क्या होगा दोस्तो option number B अन्याए next question देखते हैं परिचेद परिचेद में कौन सी संधी है बहुत important question है परिचेद में कौन सी संधी है अब आप मेरे को बताएंगे अब आप मेरे को बताएंगे कि यहाँ पर देखें परिचेद आप यहाँ पर पहचानने जहाँ पर रुकते हैं वहीं सब्द आधा हो और बाज चेट को उचेट कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं मतलब गोण नहीं होगा बेंजन हो सकता है अब देखें विसर परिधन चेट तो अब ये चाकी कहानी तो बननी रही है मतलब ये विसर को होगा नहीं दीर्ग दीर्ग जहां पर भी द्यान दें कि क्या यहां कही पर बड़ा बड़ा देख रहा है नहीं देख रहा मतलब देरक होगा नहीं हमारा आप मैं आपको बता दे रहा हूँ परिछेद बगेरा के जो नियम होते हैं वो क्या होते हैं तो ध्यान रखेगा परिच्छेद अजाए विच्छेद अजाए परिच्छेद अजाए विच्छेद अजाए परिच्छेद प्रिच्छन अच्छादन अनुच्छेद अनुच्छेद ध्यान रखेगा सुनिएगा मेरी बाद विच्छेद अनुच्छेद प्रतिच्छाया आदा चा ke साथ उद्धी चा आए तो वहाँ पर निश्चित मानके चलिएगा कौन सी संदी होगी? वेंजन संदी होगी इस प्रकार से जो हमारा आंसर होगा वहाँ ओप्सन नंबर बी के साथ जाएगा ओप्सन नंबर बी ही हमारा क्या होगा? आंसर होगा नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं निस्चल अब देखें पहचाने विसर्ग होगा हो सकता है जहाँ पर आधा जाए या तो वह यान होगा या विसर्ग होगा सीधी सीवा क्या यहाँ पर एक ही मात्रा ओक ही मतलब गुण होगा नहीं क्या आकी मात्रा बड़ा कुछ दिख रहा है देर्ग मतलब होगा नहीं अब याण और विसर्ग को बहुत ध्यान से समझें अब देखे चल अपने आप में कंप्लीट है क्या इसको उचल कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं सब्द आधा हो बाजवाला चेंज होना चाहिए तो बाजवाला कोई चेंज नहीं होगा मतलब याण होगा नहीं तो सीधी सी बात है कौन सी संदी होगी विसर्ग और इसका संदी विच्छेद होगा निह धन चल निस चल निह धन चल इस प्रकार से अंसर होगा option number B अब यदि अपन देखे manobal manobal अब जैसा कि मैंने आपको बताया manobal O की मात्रा है मतलब यहां कौन सी संदी होगी गुर संदी तो होगी क्या बल को अपने आप में complete है मतलब यहां पर फिर से विसरग हो जाएगा manobal next question देखते हैं जगनात जगनात सबसे आसान question है जगनात में कौन सी संदी है पहचाने विसरग है होगा नहीं सवर है होगा नहीं कौन सी संदी है जगत धननात वेंजन संदी है next question देखते हैं next question देखते हैं manohar manohar में कौन सी संदी है मनोहर में कौन सी संधी है आप यहाँ पर पहचाने मनोहर में कौन सी संधी है तो यहाँ पर आप देखेंगे मनोहर में संधी तो जैसे कि आप बताएं मनो, ओ, ओ की मात्रा आई मतलब यहाँ पर आपकी गुर संधी हो सकती है पर क्या हर अपने आप में complete है उहर नहीं कर सकती मतलब यहाँ पर मना धन हर मतलब कौन सी संदी होगी विसर्ग संदी होगी व्रद्धी तो है नहीं अवकी मात्रा है नहीं दीर्ग है नहीं इस प्रकार से answer जो होगा वह कौन सा answer होगा विसर्ग संदी नेक्ष्ट कुस्चन देखते हैं अत्याचार अब इसका संदी विच्छे देखे सार्थक सब्दिस चुन्ना आपको अती धन आचार अचार लिखते कि आचार लिखते हैं तो द्यान रखीगा आचार में आकी मात्रा रहती है तो इस प्रकार से हमारा जो जबाब होगा वहाँ ओप्सन नंबर सी होगा अती धन आचार मतलब क्या होगा अत्याचार और अत्याचार में ध्यान रिखिएगा देखो संदी विच्छेत करें अती धन आचार अती धन आचार अब देखें सब्द आधा होगा बाजुवाला यह से आऊगा मतलब सीधी सी बात है यहाँ पर कौन सी संदी होगी यान संदी कौन सी संदी होगी दोस्तो यान संदी संतोज संतोज का संदी विछेत करें सन होता है कि सम उपसर्ग होता है सम उपसर्गोता कि सन होता है तो सम उपसर्गोता है मतलब ये भी नहीं होगा आपका आंसर ये नहीं होगा सम धन तोस ये भी नहीं होगा सम धन तोस यह भी नहीं होगा आंसर आपका होगा सम धन तोस और इसमें जो संदी है वह होगी वेंजन संदी क्या होगी दोस्तों वें सार्थक सब्दे देखिएगा सत्या होता है कि सत्य होता है तो सत्या नहीं होता है सत्य होता है सत्य धन आग्रा अब यहां पर देखिएगा बहुत गोर से देखिएगा आंसर तो मैंने आपको बता दिया सत्य धन आग्रा हुआ जहां पर रुके सत्य वहीं सब्दा आधा तो वहां विसर्ग भी हो सकती है पर कैसे होगी देखना सत्य है या की जगा आ हुआ जहां पर रुके सब्द आधा हुआ और बाजवाला या की जगा चेंज हुआ जहां पर रुके सब्द आधा हो बाजवाला चेंज हो तो वहां कौन सी संदी होगी यान संदी इस परकार से ह मारा आंसर होगा सत्य धन आगरह सत्यागरह option number B question number देखते हैं 12 गायक गायक अब इसका संदी विच्छेट करके देखना है गधनक गोधनक गधनक गधनक और गाधन यक यक अक कुछ होगा नहीं इसका सीधा सा जवाब है इसका जो आंसर होगा option number A गय धन अक बराबर गायक गय धन अक बराबर क्या होगा गायक और इसमें जो संदी होगी वह कौन सी संदी होगी मुझे please comment करके बताना next question देखते हैं नी रोग अब मैंने आपको बताया कि सब्द सार्थक नी धन रोग यहाँ पर कुछ change हुआ कुछ change हुआ मतलब यह संदी तो है ही नी नी धन रोग क्या change हुआ संदी नहीं होगी नी की नी सार्थक है नी धन रोग इस परकार से हमारा जो आंसर होगा वह option number B होगा तो निरोग में जो संदी है वह कौन सी संदी है विसर्ग संदी भोज नालय अब देखें सार्थक सब्द सुनना है आलय होता है कि अनालय होता है कि जनालय होता है सार्थक सब्द है आलय और आलय एक ही आप्सन में देख रहा है भोजन धन आलय भोजन धन आले और भोज नाले में कौन सी संदी होगी तो जवाब होगा दीरग सर संदी कौन सी होगी दीरग सर संदी इस प्रकाश से आंसर जो होगा option number C होगा यदपी में कौन सा संदी विच्छेद है तो सार्थक सब्द को चुनना कुछ नहीं देगे यदा होगा नहीं यदा पी होगा नहीं यद धन आपी होगा नहीं अपी होता है इपी होगा नहीं तो आंसर होगा यदी धन अपी बराबर क्या होगा यदी धन अपी बराबर यद धपी, आप मेरी बात सुनीएगा, छोटी की मात्रा है, मतलब छोटा E और यहांपर क्या है A, छोटा E और A अब मेरे को बताईए यद धपी में कौन सी संदी होगी, यदी E धन आ, इ धन आ तो यहां पर होगी अपी यहां कौन सी संधी होगी दोस्तों कमेंट करके मेरे को बताइएगा कि यह दपी में कौन सी संधी होगी तो इसका आंसर जोगा यदी इ और आ इ और आ जब मिलेगा तो यहां पर कौन सी संधी होगी प्लेस कमेंट करके बताइएगा आंसर है आपसन नमबर A, सब्त रिशी, अब देखो सार्थक सब्द सुच्छुन, सब्तम धन रिशी ऐसा कुछ होगा ने, सब्त धन रिशी, अब रिशी ऐसे लिखते हैं कि छोटी लिखते हैं, सब्त धन रिशी नहीं है ये, तो और जो होगा, यहाँ पर अर अजाए, वहाँ पर जो हमारी होगी, वह होगी दोस्तोव, गोडे स्वरे संदी. तो इसमें सबत्रिसी में कौन सी संदी है, справस्तोव, कौन सी है, गोडे स्वरे संदी. next question देखते हैं सखयो, सखयो आब देखो सखयो में संदी विच्चित क्या हूए सखा धानेव, हो सकता है सखी धानेव, जखी अब छुटी से लिखते हैं कि बड़ी की मातर से लिखते हैं तो द्यान रखिए अगा सकी जब भी लिखेगा आप वहोगी सखी ये गलत है ये गलत है सकी होगा सकी अब आप देखें बड़ी की मात्रह किस-किस में हैं सक्का नहीं है सकी नहीं है सकी ये भी नहीं है सखी धन एव ओप्सन नमबर डी ही इसका सत्य आंसर होगा और सखेव में कौन सी संदी है तो देखें जहां सब्द आदा हो ए से एव हो रहा वहां सब्द चेंज हो जाए बाजवाला वहां होती है यान स्वर संदी नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं देवी इक्षा में कौन सा संदी विचे सही है अब देखें देवी धन इक्षा होगा सार्थक चुनना है देव धन इक्षा देवी इक्षा होगा नहीं देवी धन इक्षा अब देवी छोटे की मातर से नहीं लिखते हैं देवी धन इक्षा यही सार्थक दिख रहा है मतलब answer जो होगा option number C होगा देवी धन एक्छा next question देखते हैं कवीस कवीस का सही संधी विच्छेद चुनना है अब सार्थक का धन इस ये तो होगा नहीं ध्यान देना ही नहीं का धन विस होगा नहीं ये तो कवी होगा या कवी होगा अब सार्थक कवी कैसे लिखते हैं वा में चोटी की मात्र वी मतलब option number क्या होगा ए और कवीस में कौन सी संधी है तो वा में ए की मात्र बड़ा दिख रहा बड़ा को क्या बोलते हैं दीर्ग तो यहां पर संधी होगी देर्ग स्वर संधी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पित्र चाया बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चन दो तो पित्र चाया पित्र धन इच्छा ओप्सन नंबर ए ही इसका सही आंसर होगा पित्रधन इच्छा बराबर क्या होगा? प्रितिक्था और यहाँ पर जो संदी होगी वहब संदी होगी वेंजन संदी क्या होगी? वेंजन संदी इस प्रकार से अंसर option number A होगा पित्रधन इच्छा 21 वक का question देखेगे सरस्वत्य सोध का संदी विच्चेद क्या होगा तो इसका देखें सरस्वत्य आयोध कोई सब्द सार्थक है आयोध सार्थक है की ओध सार्थक है तो सब्द जो है वहाँ ओध सार्थक है तो इस प्रकार से हमारा आंसर होगा सरस्वत्य धन ओध बरावर क्या होगा सरस्वत्य ओध इसका जो आंसर होगा अब इसमें जो संधी होगी जहां सब्द आदा हो और बाजु वाला चेंज हो रहा या की जगा आ हो रहा मतलब कौन सी संधी होगी दोस्तों यहां पर यहां स्वर संधी नेक्स् कौन सी संदी होती है यण सोरी व्रद्धी सर संदी अब यहां पर पूछा है संदी विच्छेत तो सदा होगा की सद होगा सदा होगा की सद होगा बताएंगे तो मेरे को बताएगा यहां पर जो आंसर होगा वह होगा सदा धन एव सदय और सदय में यदि पूछे कौन सी संद देख रहा है यदि एक डंडी होती तो द्यान रखना वहां पर होती गुण और दो डंडी हो जाएं तो वहां पर समझ जाएगा हो गई उसमें क्या अब रद्धी तो सदाधन एव सदेव ऑप्सन नमबर एग नेक्स्ट कुश्चन देखें दुस सासन का सही संदी विच्छे देखें अब देखें बाजिवाला कहीं चेंज हो रहा है दुस आसन दुस आसन नहीं सासन होता है मतलब ये तो होगा नहीं अब देखें बाजिवाला चेंज हो रहा है दुसा आसन ये होगा नहीं बाजिवाला चेंज नहीं हो रहा है मतलब ये सीधा विसर्ग में चल सचछची दानंद का सही संद्धी विच्छे तो देहां देखे सत धन चित धन आनन ऑप्सन नंबर इसका संद्ध होगा उन्नती में सऺज़ का संद्धी विच्छे आपको देखता है उन्नती अनन्ती यह लो यह देखेрах यहां पर कोई स्वर है नहीं तो यहां पर स्वर होगा नहीं तो यहां पर जो आंसर होगा उत्धन्नती बराबर उन्नती और यहां कौनसी संधी है वेंजन संधी कौनसी संधी दोस्तों वेंजन संधी इस प्रकार से आंसर जो होगा अपसन नमबर आ होगा फिर नेक्स्ट कु शबाब होत वह क्या होगा सड़ धन अमार्ग होगा नहीं सब फिन अमार्ग होगा सड़ धन सड़ धन और सट धन तो आप मुटाइए Mission यहां पर शट जो है वह उपसर्ग है और उपसर्ग 10 नहीं है सट यह सट है, तो सट धन मार्ग, Option नमबर दा इसका सही संदी विच्छेद होगा फिर question number next देखते हैं मनूरत मनूरत आप देखें जहां पर ओकी मात्र हो तो मैंने आपको बताया था वहां पर गुण होगी गुण होगी पर गुण है पर रत अपने आप में complete और इसको आप change नहीं कर सकते मतलब आव यह गोणन ना होकर क्या हो जाएगे विसर तो यह क्या हो जाएगा answer माना धन रत बराबर मनूरत option number B आप मेरी offline class में होते तो साह समझ पाते हैं मैं पूरी कोसिस कर रहा हूं कि आप समझे संधी बिन नियम धरम के कैसे सौल की जाती हैं उज्वल उज्वल का सही संधी विच्षेद करें उत्वल का उज्वल का सही संधी विच्षेद और यह सही सब्द है दोस्तों उज्वल ऐसे ही लिखते हूँ आदा जा आदा जा वा ओल ला तो इसका सही संधी विच्षेद है उत्वल उत्वल बराबर क् अन्ना भाव अन्ना अब एको अन्ना लिखते हैं कि अन्ने लिखते हैं अन्ने लिखते हैं अन्ने अभाव में आकी मातर आता है कि आता है तो इस प्रकार से हमारा जोहुष का आंसर वह होगा अन्ने धन अभाव अभाव नहीं लिखते हैं सार्थक सब्द चुनना है अन्न धन आ भाई अब देखें अब सब दादा हुआ, ना की जगा चेंज हुआ मतलब सोघा है यहा Assistant कौनसी संदी होगी? यड़ कौनसी संदी होगी? जड़ अनंत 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 का सही संदी क्या होगा? अन्न धन अन्त nantant तो होगा नहीं मतलब elaminate कर उत्ता होगा नहीं अन धन अन्त अब अन में क्या जुड़ा है अन अब यह जहां पर देखेगा इस प्रकार से जहां जुछ संधी है यह कौंसी संधी जहां लंट लग जाए वहां पर कौंसी संधी होगी वेंजन संदी और हाँ आपको बता दो एक्जाम में अधिकांस उधारण संदी स्वर संदी के भेट से पूछे जाते हैं पांच प्रकार के हैं देर्गिस्वर संदी गुड़ संदी प्रद्धी संदी यड़ संदी आयादी संदी यहीं से 90% चांस हैं कि एक्जाम में कुछे पूछे जाते हैं नेक्ष्ट कुश्चन देखें बहिसकार बहिसकार में सही संदी विच्छेत क्या होगा कार कार चेंज हो नहीं सकता नहीं हो सकता मतलब सीधा सा है कि यह कौन सी संदी होगी यह होगी विसर्ग बही धन कार बहिसकार ओप्सन नमबर ए नेक्ष्ट कुश् रुपते हैं वहां सब्द आधा हुआ यादी का आधी हुआ चेंज हुआ मतलब यहां कौन सी संदी है याण कौन सी संदी है याण समझाने कि पूरी कोशिस कर रहा हूं अफलाइन बेच वाले स्टूडिन देखेंगे तो बिलकुल समझ में आएगा इती धन आदी यहां से आ हुआ चेंज हुआ बाजी वाला चेंज हुआ मतलब याण है और आधा भी है जहां पर रुपते हैं वहां सब्द आधा हो और बाजी वाला चेंज हो जाए वहां पर या संदी होती है तो इस प्रकार से सही संदी बिच्षेद होगा एती धन आधी नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं चैन में कौन सी संदी है अन आए आव इस प्रकार से आए तो हमारा जो आंसर होगा वहां कौन सा होगा आयाधी अयादी आए आए अभी आओ इस प्रकार से आते हैं चयन अन आ रहा है न तो इस प्रकार से संधी होगी अयादी संधी अप्सन नमबर D लंबोदर अब बिर को बताएं लंबोदर में कौन सी संदी है अब देखें सब्द को तोड़ें लंबो ओ की मात्रा आ रहा और यहाँ पर ओ की मात्रा आ जाए वहाँ पर ओ की मात्रा और वहाँ पर एकी मात्रा रुकते हैं वहाँ पर हो जाएगी कौन सी संदी दोस्तो गोड़े स्वरे संदी तो आंसर होगा ओप्सन नमबर एक गोड़े संदी फिर देखें अनवय अनवय में कौन सी संदी होगी अनुधन आए इसका सही संदी विच्छेद होगा अनुधन आ आप देखें वय से आय हुगा सब्द आ जहां रुके वहीं सब्द आधा हुगा वाजुवाला चेंज हुगा मतलब कौन सी संदी होगी यहां पर दोस्तों याण कौन सी संदी होगी याण option number B इसका सही जबाब है मतलब याण संदी बहुत आता एक्जाम में जहां पर रुकते हैं वहां सब्द आधा हो बाजुवाला चेंज होगा है याण संदी होगी चंद्रो दय यहां पर कौन सी संदी होगी चंद्रो ओ की मात्र आ रहा है समझ पा रहा है मेरी बात ओ की मात्र आ रहा है मतलब यहां पर कौन सी संदी होगी दोस्तों गोड यह ओकी मात्र दिख रही है ना रुक रहे हैं चंद्रो अवैसा नहीं कि चा आधा चंद्रो में रुकनी रहे जहां रुकना आपको तो इस प्रकार से आंसर होगा गोड सरसंदी अब इसको आप यण संदी मत सम दोतमा यहां है क्योंकि सब्ड़ा आधा हुगा पर जहां रुक़्ेंप वहाँ आधा नहीं हुगा चंद्रो मतलब कौन सी गोड सरसंदी कि निरधन अब मेरे को जबलाए निरधन में कौन सी संदी है अब देखो जहां रुके वहाँ ए-O दिख रहा नहीं दिख रहा निह धन धन निह धन धन निर्धन महो सधी अब देखो बड़ा ही प्यारा तरीका बता रहा है जहां पर रुकते हैं महो तो यहां पर आई की मात्रा और आउ की मात्रा तो महो आउ की मात्रा आ रही है वहाँ पर देखो गुण में क्या होगा समझेगा मेरी गुण एकी मात्रा और ओ की मात्रा वहाँ गुण और जहाँ पर आई की मात्रा और आउ की मात्रा रुकते समय तो वहाँ पर कौन सी संदी होगी ब्रद् तो गुण में देखना एक एक की ब्रद्धी हुई तो गुण के बाद ब्रद्धी तो इस प्रकार से आंसर होगा option number B फिर next question देखते हैं उद्ध घाटन तो उद्ध लगा उद्ध धन घाटन और जहां भी हलन्त लग जाए वहां कौन सी संदी होगी दोस्तो वेंजन संदी उद्ध धन घाटन अब देखो यहां पर समझे आयादी आया होगा नहीं मतलब लेमिनेट करें होगा नहीं यान कहीं आ तथा तथेती अब यहां पर देखें एकी मात्र दिख रहा है एकी मात्र दिख रहा है तथे और जहां पर मैंने आपको बता एकी मात्रा और ओकी मात्रा हो वहां कौन सी संदी होगी गोण और यही में जब आय की हो जाए और आव की हो जाए तो वहां क्या हो जाती ब्रद् अब याड आदा है नहीं मतलब याड और होगा नहीं विसर्ग नहीं है वृद्धी नहीं है तो आंसर क्या होगा गोड संधी नेक्स्ट कुस्टन देखते हैं निस्तेज निस्तेज निह धन तेज अपने आप में complete अब देखिए सब्द आधा हो रहा मतलब याड हो सकता है प विसर्ग संदी तो निह धन तेज 41 का होगा option number B अब गुण इसलिए नहीं हो रहा है कि यहाँ पर रुकना निस में रुके यहाँ पर रुके तो व्रद्धी हुई नहीं मतलब यह होगा नहीं मतलब यह होगा नहीं मतलब ऑप्सन होगा option number B question देखते इत्ति आदी अब समझे जहां पर रुके इत्ति आदता में रुके और यादी बोला तो जहां पर रुके सब्द आदा होगा अब बाजुवाला change हुआ इत्ति धन इसका सही सिंद्धी विच्चेत करें तो देखें इत्ती धन क्या होगा आदी अब यहाँ पर देखें जहां पर रुके सब्दा आदा हुआ बाजू या से आववा चेंज हुआ मतलब कौन सी संदी होगी यान संदी होगी तो इस प्रकार से हमारा जो 42 कांसर होगा वह होगा यान व्रद्धी होगी नहीं क्योंकि आओ जहते हैं आवी की मात्र आव की मात्र है ने देर का अब ऑगेरर रुकना है दोस्तो रुकना है कि सवागद अब ये सु संदी नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं समुद्रोर्मी इसमें कौन सी संदी है जहां पर मैंने आपको ताया ओ की मातर दिखे समुद्रो ओ ओ दिख रहा ना जहां पर ओ की मातर दिखे और ओ की मातर ओ की मातर समुद्रो ओ ओ न मतब कौन सी संदी होगी गोन सरसंदी नेक्स्ट कुस्चन देखते हैं सरसंदी के कितने भेद होते हैं तो आपको पता होना चाहिए सरसंदी के पांच भेद होते हैं कितने होते हैं पांच दीरगे स्वरसंदी गोण स्वरसंदी वरदी संदी यान सरसंदी और आयादी स्वरसंदी बैक्ष्ट पहचान जहां पर रुके बड़ा आ बड़ी इ मात्रा के रूप में दिखेंगे गुण में क्या होंगे ए और ओ ब्रद्धी में क्या दिखेंगे आई और आउ रुकना है जहां यड में आदा होगा बाजी वाला चेंज होगा आदी आई आई आउ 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 तो अप्सन नमबर दी सही होगा सूर्य धन उदाय सूर्य उदाय में सूर्य उदाय अब देखो यहां पर आंसर जो होगा सूर्य उदाय वो होगा है मतलब सीदी शिवाद देर्गत्र नहीं है अब दिमाग नहीं लगाना गुण में नी रोग आप यहां पर समझिए गँण में कहीं आपको यहां रुकते हैं वहाँ ओ दिख रहां मतलब यह आपका जवाब होगा ने स्वरसंदी, अब स्वरसंदी में कौन सा प्रकार है, तो निय धन रोग, इसका सही संदी विच्चेद है, निय धन रोग, और इस प्रकार से देखें, तो यह कौन सी संदी होगी, निय अब देखें, यहाँ पर समझेगा, नयन में कौन सी संदी होगी, अनारा मतलब सीधा सा कौन सी संदी होगी, अभी सेख का संदी संदी विच्चेद, बहुत ही जादा इंपोर्टेंट कुश्चेद होने वाला है, अभी सेख बहुत ही जादा इंपोर्टेंट कुश्चेद है, और यहाँ पर इसका सही संदी विच्चेद क्या होगा, अब बहुत अच्छे से ध्यान रखिए गाणडबंध के, अभी धन सेख, और इसमें जो संदी है, वह है वेंजन संदी, कौन सी है दोस्तों, वेंजन स संदी, अभी धन सेख, बहुत अच्छे से ध्यान रखिए अगा इससे संदी विच्चेद, अभी धन सेख, दिनेश, अब आप मेरे को बताएं दिनेश, जहाँ पर रुखे दिने, अब एकी मातरा है, एकी मातरा है, मतलब कौनसी संदी हो जाएगी, गोण संदी, तो इस प परकार हमारे देड़ सो पूरे संधी टॉपिक को कवर कर देंगे देड़ सो एक्जामपल और यही एक्जाम में कहीं न कहीं आप से पूछे जाएंगे तो इस परकार से वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा पढ़ाने का तरीका जल्दी है फास्ट है समझ में नहीं क्या रहा क्या है कैसा है तो इस परकार से आप मेरे को कमेंट करेंगे तो समझ में मेरे को आएगा जहां समझ में नहीं आता हुआ कमेंट में रिपलाई करें मैं रिपलाई दूंगा आपको इस परकार से हमारी आज की क्लास खतम करते हैं जैहिन जैभारत